हेलो नमस्कार, मैं योगेश आप सभी का Study Alert के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। देखो Bstc के सभी प्यारे विद्यार्थियों को आपका जो रिजल्ट आ रहा है उसकी अग्रिम शुभकामनाएं। तो आज हम क्या करेंगे, Bstc को लेकर कुछ यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। देखो Bstc को लेकर आपका सबसे मेन डाउट क्या है, क्योंकि आपको पता है 28 तारीख को एग्जाम हुई थी, तो लगभग आपके यहाँ पे 27 दिन बीत चुके हैं, अभी तक रिजल्ट नहीं आया, ठीक है। सबसे आपका इंपॉर्टेंट बात क्या है कि रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा, क्योंकि आपको पता है 20 को रिजल्ट आना था, उसके बाद भी 4-5 दिन बीत चुके हैं, अभी तक रिजल्ट नहीं आया। तो रिजल्ट को लेकर बात करेंगे कि रिजल्ट कब तक आएगा। देखो मेरी बात ध्यान से सुन लो भाई, ये 10 मिनट का वीडियो होगा, ये कितने मिनट का होगा, 10 मिनट का वीडियो होगा। इस वीडियो को कंप्लीट देख लेना, कोई भी कमेंट करना इस 10 मिनट के वीडियो को देखने के बाद करना। मेरा एक ही निवेदन है, हमेशा मैं आपको बोलता हूँ, लेकिन आज मेरी बात सुन लीजिए, इस दस मिनट के वीडियो को एक बार कंप्लीट देख लीजिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, आपको खुद को पता चल जाएगा कि आपका रिजल्ट कब आएगा और आप बार बार वीडियो नहीं देखोगे, ठीक है। वीडियो को कंप्लीट देखना है। साथ में बात क्या करेंगे कि कट ऑफ क्या रहेगी, क्योंकि आपको पता है रिजल्ट आने का काम तो एक मिनट का है, वो तो कभी भी आ जाएगा, लेकिन कट ऑफ है वो क्या रहेगी, हम, यानी हमें कितने नंबर तक कॉलेज मिलेगी, ठीक है, वो बात है हम इस वीडियो में करने वाले हैं। और सीट बढ़ेगी या फिर नहीं बढ़ेगी वो भी बात इस वीडियो में कर लेंगे। तो वीडियो को कंप्लीट देख लेना। चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर देना। जैसे ही आपकी कोई जो ये रिजल्ट वगैरह आएगा तो आपको सबसे पहले बता देंगे। देखो आपको क्या करना है, सबसे पहले मेरे नंबर नोट कर लो, मैं सबसे बोल रहा हूँ जिन्होंने मैसेज कर दिया उन वो तो वीडियो को स्किप कर दो, ठीक है, और जिन्होंने मैसेज नहीं किया वो एक बार मैसेज कर देना, नब्बे चौबीस इकतीस अड़तालीस अट्ठावन, ठीक है। लगभग यहाँ पे पाँच हज़ार विद्यार्थियों ने ग्रुप को ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। देखो जिन्होंने मैसेज कर दिया वो तो 30 सेकंड वीडियो को आगे कर लो, जिन्होंने नहीं किया वो nine zero two four three one four eight five eight पे मुझे मैसेज कर दो, बीएसटी स्टूडेंट के नाम से मैसेज कर देना, मैं ग्रुप में आपको जोड़ दूंगा। ग्रुप में आपको जैसे रिजल्ट आएगा आपको अपडेट मिल जाएगी, आपको कहीं पे भी जाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। बार बार वीडियोज़ मत देखो, सब आपको यही बता रहे हैं कि आ जाएगा आ जाएगा, अपना टाइम खराब मत करो, ग्रुप को ज्वाइन करो nine zero two four three one four eight five eight, नब्बे चौबीस इकतीस अड़तालीस अट्ठावन पे बी स्टूडेंट के नाम से मैसेज करो, ग्रुप में जोड़ दूंगा, आपको बता दिया जाएगा। प्लस अगर आपके अभी रिजल्ट में 330 नंबर आ गए तो आपने कितनी को, आपको कितनी कॉलेज भरनी चाहिए, आपको 330 पे कॉलेज कैसे मिलेगी, काउंसलिंग कैसे करवानी है, वो भी आपको ग्रुप में बताया जाएगा। यानी अगर आपके कम नंबर है फिर भी आपको कॉलेज मिलेगी, सब डिटेल्स आपको ग्रुप में बताई जाएगी, ग्रुप पर आप मैसेज कर दो। तो अब वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। 10 मिनट का वीडियो होगा, मैंने पहले ही बोला था, ठीक है। तो देखो सबसे पहले बात कर लेते हैं रिजल्ट को लेकर। रिजल्ट को लेकर बात कर लेते हैं कि रिजल्ट कब आएगा। देखो आपको पता है यहाँ पे आपके 27 दिन बीत चुके हैं, एकदम आराम से मैं आपको समझाऊंगा, 10 मिनट का वीडियो कंप्लीट देखना, पहले कोई भी कमेंट मत करना। 27 दिन आपके बीत चुके हैं। हर बार क्या होता है, हर बार गुरुजी 20 से 22 दिन में रिजल्ट आता है। कितने दिन में आता है? 20 से 22 दिन में आता है। लेकिन आपने 2021 का रिजल्ट नहीं देखा भाई। 2021 में क्या हुआ, 21 में क्या हुआ था, 31 अगस्त को एग्जाम हुआ था, 31 अगस्त को एग्जाम हुआ था। कब की बात कर रहा हूं मैं, कब की बात कर रहा हूं, 2021 की बात कर रहा हूं। रिजल्ट कब आया था इसका, रिजल्ट इसका आया था 27 सितंबर को।
कब आया था? 27 सितंबर को। अपना एग्जाम कब हुआ है? अपना भी एग्जाम 31 अगस्त को हुआ है। तो रिजल्ट भी अपना कब तक आ सकता है? 27 तारीख तक गुरुजी आराम से आ सकता है, यानी 27 या फिर 28 से पहले आ सकता है। अब बात कर लेते हैं कि रिजल्ट आखिरकार कब आ जाएगा। आपके मन में सबसे ज़्यादा देखो रिजल्ट है वो आप मान के समझो अब अगले 2 से 3 दिन है ना, उनमें आपको अपडेट देखने को मिल जाएगी। ट्वीट है वो तो 1-2 दिन में ही देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ट्वीट तो आपको 1-2 दिन में ही देखने को मिल जाएगा और रिजल्ट है वो आपको 2-3 दिन में देखने को मिल जाएगा। इसलिए बोल रहा हूँ ग्रुप को ज्वाइन कर लो, मैसेज कर दो मुझे, मैं आपको ग्रुप को मैं ज्वाइन करवा दूंगा। जैसे ही रिजल्ट आएगा तो आपको सबसे पहले बता देंगे, ठीक है। तो रिजल्ट को लेकर डाउट मत रखिए, क्योंकि 2021 में भी आपका सात, 27 दिन है, यानी अट-, लगभग आपके 27 से 28 दिन में आया था। और इस बार भी आप मान लीजिए समझो, इस बार एग्जाम सॉरी 31 अगस्त को नहीं हुई है आपकी, ठीक है। इस बार एग्जाम आपकी 28 तारीख को हुई है, ठीक है। 28 तारीख को एग्जाम हुई है, तो इस बार आप मान के समझो 3 दिन वो चले गए, 24 ये यानी 27, यानी अब आपका जो रिजल्ट का है वो कभी भी आ सकता है, ठीक है। यानी हाईएस्ट मैंने 2-3 दिन बताए हैं, लेकिन अब मान के समझो आप कभी भी आ सकता है, क्योंकि पिछली बार 2022 में तो 20 दिन से आया था और 2021 में 27 दिन से आया था। तो इस बार भी आपके 27 दिन बीत चुके हैं, तो आप मान के समझो अब आज र-, संडे है, संडे के बाद मंडे के बाद कभी भी आपको ट्वीट देखने को मिल सकता है और 25, 26, 27, 28 कभी भी रिजल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि रिजल्ट जारी होने के बाद रिजल्ट चेक कैसे करना है। देखो रिजल्ट चेक करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में, मोबाइल में गूगल को ओपन करना है। वहाँ पे आपको प्री डीएलडी नाम सर्च करना है। क्या नाम सर्च करना है? प्री डी एल डी, ठीक है, ये नाम सर्च करना है। एक सर्च करने के बाद आपको साइट को ओपन करना है। साइट को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन में जाना है। लॉगिन में अपने मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल के जैसे आपने एडमिट कार्ड निकाले थे वैसे ही आपको लॉगिन करना है, या फिर आपको यहाँ पे नया नोटिस मिल जाएगा। देखो रिजल्ट के एक दिन पहले तो नया नोटिस मिलेगा और रिजल्ट वाले दिन आपको यहाँ पे एक साइड पे ऊपर पट्टी भी दिखती नजर आएगी, रिजल्ट लाइव नाउ, उसके थ्रू भी आप चेक कर लेना, ठीक है। या फिर आप मोबाइल नंबर पासवर्ड डाल के भी चेक कर लेना। ये तो बात हो गई रिजल्ट की। देखो रिजल्ट को लेकर कोई भी डाउट मत रखो, क्योंकि दो, दो मिनट की बात है, वो तो कभी भी आ जाएगा, ठीक है। और कैसे डाउनलोड करना ये तो सबको पता है। देखो अब 27 दिन बीत चुके हैं, तो रिजल्ट तो आपको म-, खुद को पता है, अब 1-2 दिन में अगले आने वाला है, ठीक है। और कैसे चेक करना है वो बता दिया। अब बात कर लेते हैं कि कट ऑफ क्या रहेगी, क्योंकि आपको पता है रिजल्ट मान लो आज आ गया तो ऐसा थोड़ी ना होगा कि मान लो 25 को रिजल्ट आ गया तो आपके 400 नंबर बन गए, ये थोड़ी ना होगा। और अगर 27 को आएगा तो आपके 380 नंबर बनेंगे, ये थोड़ी ना होगा। नंबर तो आपने जितने जोड़े उतने ही बनेंगे। तो अब बात कर लेते हैं कि कट ऑफ क्या रहेगी। कट ऑफ इंपॉर्टेंट डाउट आपका क्या है, कट ऑफ। देखो Bstc में आपको एक बात इंपॉर्टेंट सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ, जो आपको बता रहे हैं ना कि 380 प्लस काउंसलिंग करवाना अन्यथा मत करवाना, ठीक है, इससे नीचे आपको कॉलेज नहीं मिलेगी। और जो बोल रहे हैं ना कि ई डब्ल्यू एस में 370 प्लस करवाना अन्यथा मत करवाना, एस सी एस टी वाले 365 प्लस करवाना अन्यथा मत करवाना, जनरल वाले 390 प्लस ही करवाना अन्यथा मत करवाना। तो देखो मैं एक बात बताता हूँ आपको, काउंसलिंग के लिए कोई भी नंबर डिसाइड नहीं किए जाते हैं, ठीक है। 250 वाला भी काउंसलिंग करवा सकता है, साढ़े चार सौ वाला भी करवा सकता है, ठीक है। ये तो एक बात अपने दिमाग में फिट कर लो। और अब आप बोलोगे सर जी काउंसलिंग करवाने से क्या फ़ायदा है? अगर मान लो आपने काउंसलिंग करवा दी, अगर आपका नंबर नहीं आता है तो आपके जो रुपए हैं ना वो तीन हज़ार वापस रिफंड कर दिए जाएंगे। दिक्कत कहाँ पर है मुझे ये बताओ। इसलिए काउंसलिंग सभी को करवानी है, ठीक है। काउंसलिंग क्या करनी है, सभी को करवानी है। उसके बाद में बात कर लेते हैं कि सर जी कितने नंबर तक कॉलेज मिल जाएगी। देखो मान लो Bstc है, ठीक है। अब मान लो वहाँ पे क्या होता है कि आपने कॉलेज कौन सी भरी है और कितनी कॉलेज भरी है उस पर आपको पता है बात लागू होती है, नंबरों पे कुछ भी नहीं होता है। मान लो जो बाड़मेर की कॉलेज है, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज है, वो क्या है गवर्नमेंट कॉलेज, उसमें एक ही कॉलेज है बाड़मेर जिले में, ठीक है, एक ही कॉलेज है। अब मान लो क्या होता है कि तीन सौ जो नब्बे वाले विद्यार्थी है ना, ठीक है, तीन सौ नब्बे या फिर तीन सौ सत्तर प्लस मान लो आप, तीन सौ सत्तर प्लस वाले विद्यार्थी है ना, उदाहरण के लिए बता रहा हूँ, तीन सौ सत्तर प्लस वाले विद्यार्थी तो क्या करते हैं, जयपुर की कॉलेज फिल कर देते हैं, जयपुर की कॉलेज, ठीक है। वो सोचते हैं कि मेरे नंबर ज़्यादा है मुझको तो कॉलेज मिल जाएगी, और तीन सौ तीस वाला बाड़मेर की कॉलेज को फिल कर देता है, ठीक है। तो तीन सौ तीस वाले को बाड़मेर की कॉलेज मिल जाती है और इन तीन सौ सत्तर वाले को जयपुर की कॉलेज नहीं मिलती है, क्योंकि जयपुर की कॉलेजों में कंपटीशन होता है, बाड़मेर की कॉलेज में कंपटीशन नहीं है, ठीक है, वहाँ पर सीटें खाली होती है। तो इसलिए इस हिसाब से आपको पता है कॉलेज में नंबर आ जाता है। देखो कॉलेज आपको दो हिसाब से मिलती है, एक तो आपने कौन सी कॉलेज भरा है, कौन सी कॉलेज भरी है, ठीक है, एक आपने कितनी कॉलेज भरी है, कितनी कॉलेज भरी है, ठीक है। ये दो ही बात इंपॉर्टेंट है। अब बताने को कट ऑफ कोई भी कितनी भी बता दे, लेकिन ऑफिशियल कट ऑफ आप सोच लेना कभी भी नहीं रहती है, ठीक है। इन दो ही बातों पे आपकी कट ऑफ लागू होगी, इसलिए आपको करना क्या है, नब्बे चौबीस इकतीस अड़तालीस अट्ठावन, ठीक है, इन पे मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर देना nine zero two four three one four eight five eight, ठीक है। सर मैं Bstc का स्टूडेंट हूँ, मुझे ग्रुप में जोड़ दो, मैं आपको ग्रुप में जोड़ दूंगा। उसके बाद आपका रिजल्ट आने के बाद आपकी काउंसलिंग होगी ना, तो काउंसलिंग कैसे करवानी है, कितनी कॉलेज भरनी है, कौन सी कॉलेज भरनी है, वो डिटेल्स मैं आपको ग्रुप में प्रोवाइड करवाऊंगा। आपको ग्रुप में मैसेज अत्यावश्यक कर देना है। अब बात कर लेते हैं गुरुजी फिर भी सेफ एरिया बता दो। देखो आज राजस्थान में आप तीन सौ पचास प्लस वाले सेफ हो, ठीक है, और खुद के जिले में चॉइस में आप चार सौ वाले सेफ हो, ठीक है, और डाइट कॉलेज के लिए आप चार सौ तीस प्लस वाले सेफ हो। अब आप बोलोगे सर जी हम जो साढ़े तीन सौ से नीचे हैं उनको कॉलेज नहीं मिलेगी क्या? अरे उनको भी मिलेगी, उनको कॉलेज ज़्यादा से ज़्यादा बढ़नी है, कौन कौन सी कॉलेज बननी है वो मैं बताऊंगा, इसलिए बोल रहा हूँ व्हाट्सएप मैसेज कर दो मुझे। जो साढ़े तीन सौ, तीन सौ सत्तर से नीचे वो तो खास कर कर देना, ठीक है। करना तो सभी को है क्योंकि मैं ग्रुप में जोड़ूंगा, उसमें आपको चार सौ वालों को भी फायदा होगा और तीन सौ वालों को भी फायदा होगा, ठीक है। नंबर नोट कर लो वापस, नब्बे चौबीस इकतीस अड़तालीस अट्ठावन, ठीक है, इन पर करना है। अब देखो आपको पता है सारी डिटेल्स मैंने बता दी। अब सीटों को लेकर बात कर लेते हैं कि सीटें बढ़ेगी क्या। देखो सीटें फिलहाल पच्चीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग है, कितनी है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग आपकी सीटें हैं, ठीक है। हर बार बढ़ती है, इस बार भी आपकी बढ़ेगी, लगभग आप मान के समझो हज़ार के समथिंग आपकी सीटें बढ़ेगी, क्योंकि पाँच से सात कॉलेज हर साल ऐड होती है, इस बार भी हो जाएगी, तो हज़ार सीट तो आप मान के समझो इतनी इतनी बढ़ी ही जाएगी, ठीक है। तो सीटें देख लेना, कम से कम बता रहा हूँ मैं आपको कितनी कम से कम बता रहा हूँ मैं आपको।
हज़ार सीट बढ़ेगी, ठीक है। ज़्यादा भी बढ़ सकती है लेकिन इतनी आप मान के समझो। और कोई भी डाउट है मुझे कमेंट करके जरूर पूछना। देखो रिजल्ट आपका जल्द ही जारी किया जाएगा, रिजल्ट को लेकर डाउट मत रखिए भाई, ठीक है। मेरा एक ही आपको कहना है, एक ही बात बोलनी है, रिजल्ट को लेकर डाउट मत रखिए। कट ऑफ मैंने बता दी है, सीटें मैंने बता दी है, बढ़ेगी या फिर नहीं बढ़ेगी। सत्ताईस दिन बीत चुके हैं, अब रिजल्ट कभी भी आ सकता है। और कट ऑफ में क्या रह सकती है, सब डिटेल्स आपको मैंने बताई है। तो वीडियो को एकदम अच्छे से देख लिया। अब आपको अपने जो भी विद्यार्थी है, ठीक है, जिन्होंने बीएसटी का एग्जाम दिया, उस तक वीडियो को जरूर शेयर कर देना, ठीक है। उस तक वीडियो क्या कर देना, जरूर शेयर कर देना, जिससे क्या होगा कि हमारा न्यू वीडियो आएगा तो उसको भी पता चल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब अत्यावश्यक कर देना, like share and subscribe Study Alert. आप Study Alert के डिजिटल प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब कर लीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, ये चैनल आपको आगे बहुत काम आएगा। धन्यवाद।